हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको जो इम्पोर्टेंट टॉपिक कराने वाला हूं ये इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, अगर आपने इस टॉपिक को तैयार कर लिया तो सीटेट एग्जाम के अंदर इसमें से भर भर कर क्वेश्चन आ सकते हैं। तो शुरू करें आज का ये वीडियो। दोस्तों टॉपिक है हमारा राज्यों से रिलेटेड, मेन मेन आपके जो स्टेट हैं उनको, उनमें से कुछ स्टेट इस वीडियो के अंदर मैं आपको करवा दूंगा, कौन-कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं ये भी बता दूंगा। तो शुरू करते हैं। पहला आपका लद्दाख से शुरू करते हैं, बड़ी खूबसूरत जगह है। देखिए लद्दाख के बारे में क्वेश्चन कहां कहां से कैसे बनते हैं। पहला पॉइंट है लद्दाख को ठंडा रेगिस्तान कहते हैं, यानी कोल्ड डेजर्ट कहते हैं। ये बात आपको याद रखनी है। यहां से आपके सीटेट के अंदर कई बार पूछा गया इनमें से किसे ठंडा रेगिस्तान यानी कोल्ड डेजर्ट कहते हैं, तो आपके लद्दाख को कहते हैं। आपका सेकंड जो पॉइंट है, लद्दाख पहुंचने के लिए जम्मू कश्मीर को पार करना पड़ता है, ये आपको याद रखना है। अगर बात करें अगले पॉइंट की तो यहाँ पेड़ पौधे नहीं पाए जाते हैं और यहाँ बहुत कम बारिश होती है। पेड़ पौधे चूंकि यहाँ आपका कोल्ड डेजर्ट मैंने कहा है तो यहाँ पर बारिश बहुत कम होती है, ये आपको याद रखना है। स्टेटमेंट के अंदर भी क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। यहाँ दूर दूर तक बर्फ से ढके सिर्फ पहाड़ दिखते हैं और सूखा ठंडा मैदान दिखता है। यहाँ जूले जूले का मतलब स्वागत होता है, लोग जूले जूले बोलते हैं, इसका मतलब स्वागत होता है। ये सारे फैक्ट आपके एनसीईआरटी से, एक भी फैक्ट बाहर नहीं लिया गया है, सारे एनसीईआरटी से हैं। यहाँ के घर पत्थरों को काटकर एक के ऊपर एक रखकर, पत्थर काटते हैं, एक के ऊपर एक रखते हैं और दो फ्लोर का आपका घर बनाते हैं, दो मंजिला घर बनाते हैं। इनकी छत कैसी होती है? छत और फर्श दोनों दोस्तों क्या होती है, लकड़ी की होती है और उन्हें मिट्टी और चूने से पोता जाता है, इनकी पुताई की जाती है छत और फर्श की दीवारों की। ठीक है, इस पॉइंट को भी तैयार कर लेना है। अगला है, यहाँ लकड़ी की सीढ़ी का प्रयोग होता है। यहाँ लोग ऊपर की मंजिल पर रहते हैं और नीचे की मंजिल पर जो ग्राउंड फ्लोर पर होता है वो आपका क्या करते हैं, जानवर और जो आवश्यक चीजें होती है, जरूरत का सामान, उसे नीचे वाली मंजिल पर रखते हैं और ऊपर रहते हैं। अब बात आती है सर्दियों के दिनों में लोग जब सर्दी आ जाती है तो यहाँ के लोग क्या करते हैं, नीचे की मंजिल पर जानवरों के पास ही रहने लगते हैं। नीचे की मंजिल में एक भी विंडो या खिड़की नहीं रखते हैं, ये नहीं होती हैं आपकी लद्दाख के अंदर। अगला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, छत को मजबूत बनाने के लिए पेड़ों के मोटे तने का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, ये आपके लद्दाख के अंदर किया जाता है। यहाँ की छतों पर लाल मिर्च, सीताफल और मक्का, सीताफल यानी पंपकिन आपका कद्दू, यहाँ पर रेड चिली और मक्का भी सूखते हुए देखे जा सकते हैं। यहाँ छतों पर क्या करते हैं लोग, लाल मिर्च आपका पंपकिन यानी सीताफल और मक्का आदि सुखाते हैं। अगर बात करें दोस्तों यहाँ पर तो एक पॉइंट बेस्ट है आपका और इसे याद रखना है, लद्दाख के अंदर छतें जो होती हैं लकड़ी की तो होती हैं, लेकिन लकड़ी पत्थर की, लेकिन यहाँ पर बात करें छतें समतल होती हैं यानी प्लेन होती हैं। ये बहुत बड़ा पॉइंट है, कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करना है। लद्दाख के अंदर छतें समतल होती हैं।
सर्दी के मौसम में यहाँ लोग फल और सब्जियाँ सुखा लेते हैं और सर्दियों में, यहाँ पर सर्दी नहीं गर्मी के मौसम में लोग क्या करते हैं, फल और सब्जियाँ सुखा लेते हैं और सर्दियों में इनका इस्तेमाल करते हैं, ये आपको याद रखना है। ट्रॉली की बात करें अगर, ट्रॉली से बना यानी लकड़ी से एक बना झूला होता है, ट्रॉली जिसे बोलते हैं। अब ट्रॉली का इस्तेमाल लद्दाख में किया जाता है और किस लिए, नदी को पार करने के लिए किया जाता है। बढ़ेंगे अगला देखेंगे चांगथांग इलाका। अब यहाँ पर आपका एक चांगथांग इलाका है लद्दाख के अंदर, इसका क्या विशेषता है इसके बारे में जानेंगे। लगभग 5000 मीटर की ऊंचाई पर बना यह इलाका जो है मैदानी है और बिल्कुल सुनसान और पथरीला है। ये 5000 मीटर की ऊंचाई पर है चांगथांग इलाका, ये मैदानी है और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बात करें तो सुनसान और पथरीला है, यहाँ पर कोई दूर दूर तक दिखता नहीं है। यहाँ दूर दूर तक सिर्फ क्या दिखता है, नीला आसमान दिखता है और पहाड़ों के बीच से बीच बहुत से तालाब आपको देखने को मिल सकते हैं। यहाँ के पहाड़ों पर, यहाँ जो आपका चांगथांग इलाका है, यहाँ के पहाड़ों पर एक जनजाति रहती है, चांगपा जनजाति के लोग रहते हैं और चांगपा जनजाति से आपके क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। क्या है दोस्तों आपका चांगपा जनजाति देखेंगे। चांगपा जनजाति की अगर बात करें तो ये जनजाति पहाड़ों पर लगभग 5000 मीटर की ऊंचाई पर रहती है और ये कैसे लोग होते हैं, ये माइग्रेंट पीपल होते हैं, यानी घुमंतु लोग होते हैं। एक जगह से दूसरे जगह पर शिफ्ट होते रहते हैं, टहलते रहते हैं एक जगह एक जगह से दूसरी जगह पर। इनकी अगर बात करें तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग इनकी संख्या 5000 है आपकी चांगपा जनजाति के लोगों की। ये लोग अपनी टेंट में रहते हैं और इनकी टेंट को रेबो कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। सीटेट के अंदर बहुत पूछा जाता है कि चांगपा जनजाति के लोग अपने आवास को क्या कहते हैं या रेबो का संबंध किससे है, तो चांगपा जनजाति अपने टेंट को रेबो कहती है, तो ये आपका हो जाएगा। और जिस स्थान पर ये अपने जानवर भेड़ और बकरियों को रखते हैं उसे लेखा कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है। यानी इनके टेंट को दोस्तों रेबो कहते हैं और जहां पर ये जानवर रखते हैं, अपनी भेड़ बकरियां रखते हैं, उस जगह को लेखा कहते हैं। रेबो तीन कोने का एक टेंट होता है जो कि इतना ऊंचा होता है, लगभग आराम से आदमी कंफर्टेबल होके खड़ा हो सकता है, इतना ऊंचा होता है। इसे याक की पट्टियों से तैयार किया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। लेखा की दीवारें पत्थरों की बनी होती हैं, इसे भी आपको याद रखना है। अगला अगर बात करें तो हर परिवार में अपने जानवर पर एक विशेष प्रकार का चिन्ह बना देता है। यहाँ चांगपा जनजाति का हर एक परिवार जो भी उसके पास जानवर होते हैं उन पर क्या करता है दोस्तों, एक विशेष प्रकार के निशान बना देता है ताकि हमारे जानवर एक दूसरे से बदल ना जाएं।
या लोग अपनी भेड़ बकरियों के झुंड को लेकर पहाड़ों के हरे मैदानों की खोज में घूमते रहते हैं, ये आपको याद रखना है। अगला पॉइंट है दोस्तों, इन्हीं जानवरों से इन्हें अपनी ज़रूरत का सामान मिल जाता है। वो ज़रूरत का सामान आपका जैसे दूध है, मांस है, टेंट के लिए चमड़ा है, स्वेटर और कोट के लिए ऊन है, ये सब इनके जानवरों से ही मिल जाता है, इसलिए ये बाहर नहीं जाते हैं। भेड़ बकरियां ही इनकी सबसे बड़ी पूंजी होती हैं। जितनी भेड़ बकरियां होती हैं जिस परिवार के पास, उसका स्तर उतना ही, उसका लेवल ऊंचा माना जाता है। यहाँ पर एक और पॉइंट देखेंगे, चांगपा खास तरीके की बकरियां पालते हैं। अब आई मेन पॉइंट की बात, चांगपा जनजाति खास तरीके की बकरियां पालती है जिसके बालों से दुनिया की मशहूर पश्मीना ऊन बनती है। जितनी ठंडी और ऊंची जगह होगी, इन बकरियों के बाल भी उतने ही ज़्यादा नरम होंगे। भाई ये 5000 मीटर की ऊंचाई पर रहते हैं। अब यहाँ इतना ज़्यादा ठंडा होता है कि माइनस में टेम्परेचर जाता है, तो इन बकरियों के ऊपर जो है बाल निकल आते हैं जो इनको गर्म रखते हैं। ये बाल बाद में झड़ जाते हैं और पश्मीना ऊन तैयार की जाती है चांगपा जनजाति के द्वारा। तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। अगला क्या है, दुनिया में मशहूर पश्मीना। पश्मीना की बात करें, पश्मीना ऊन पहाड़ी बकरियों की एक खास नस्ल से प्राप्त होता है जो लगभग 5000 मीटर की ऊंचाई पर रह सकती हैं। यहाँ सर्दियों का तापमान जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से भी बहुत कम माइनस फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है और इतनी सर्दी से बचने के लिए बकरियों के शरीर पर बहुत ही बारीक और नरम बाल उगाते हैं जो गर्मियों में झड़ जाते हैं। ये बाल इतने पतले होते हैं कि इनका छह बाल मिलाकर हम लोगों के एक बाल की मोटाई के बराबर होता है, यानी इनका जो छह बाल है वो हम लोगों के एक बाल के बराबर होता है। हमारे एक बाल में इनके छह बाल निकलेंगे, इतना महीन होता है। और इतना महीन होने के कारण ही इनसे बनाए जाने वाले जो शॉल वगैरह है वो हाथ से बनाई जाती है, मशीनों के द्वारा बुनना पॉसिबल नहीं है। यहाँ बात करें, एक पश्मीना शॉल छः स्वेटरों के बराबर गर्म होती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि छः स्वेटर के बराबर गर्म होती है तो मोटी बहुत होगी, मोटी बिल्कुल नहीं होती है। बालों के पतले होने के कारण पश्मीना शॉल को मशीनों द्वारा नहीं बुना जा सकता है और इसे बुनने में खास बुनकर इस्तेमाल होते हैं, इसकी बुनाई खास बुनकर करते हैं। और एक साधारण पश्मीना शॉल बुनकर तैयार करने में 250 घंटे यानी 250 आवर्स का टाइम लेते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन आपका बन जाता है कि एक जो पश्मीना शॉल होती है छः नॉर्मल स्वेटर के बराबर गर्म होती है और 250 घंटे एक शॉल को तैयार करने में लगते हैं, इसलिए ये काफ़ी कॉस्टली भी होती है। श्रीनगर के घर, श्रीनगर के घर की बात करें तो ये आपके श्रीनगर में बाहर से आए कई टूरिस्ट जो होते हैं, पर्यटक जो होते हैं, वो हाउस बोट के अंदर रहते हैं, हाउस बोट में रहते हैं। हाउस बोट की लंबाई 80 फुट और चौड़ाई 8 से 9 फीट होती है, ये आपको याद रखना है।
श्रीनगर की डल लेक और झेलम नदी में कई परिवार डोंगों में रहते हैं। एक हाउस बोट होता है, एक डोंगा होता है, इसमें रहते हैं। अब डोंगा, डोंगे में बहुत सारी सुविधाएं भी होती हैं। तो डल लेक और झेलम नदी में कई परिवार डोंगों में रहते हैं। यहीं एक प्रसिद्ध पर्यटक स्थल चार चिनारी भी है। अगर आपसे पूछा जाए, जो कि सीटेट में आ चुका है, कि चार चिनारी कहाँ का पर्यटक स्थल है, कहाँ स्थित है, तो आपका जम्मू कश्मीर के अंदर हो जाएगा। डल लेक पर एक द्वीप है डल लेक में, वहां चार चिनारी स्थित है। मकान की तरह डोंगे में भी अलग अलग कमरे होते हैं और हाउस बोट और कई घरों की अंदर की छत पर लकड़ी की सुंदर नक्काशी होती है, जिसे खत्म बंद कहते हैं। खत्म बंद ऐसी आपकी नक्काशी है जो लकड़ी पर होती है और उस लकड़ी का यूज हाउस बोट के अंदर और लोग घरों के अंदर अपनी छत में करते हैं। ये आपको याद रखना है। यहीं से एक मेहराब भी है। मेहराब कैसी होती है? आपकी पत्थरों पर की जाने वाली आपकी नक्काशी है, जो पत्थर आपके कहाँ यूज किए जाते हैं, विंडो और दरवाजों पर। यहां बात करें तो ये आपकी खत्म बंद जिक्सा पजल जैसी दिखती है। वो पजल आप लोगों ने नहीं देखी है कि जिसमें जोड़ जोड़ के फोटो तैयार करना होता है, भाई पैर यहाँ है, कान वहाँ है और आपकी नाक वहाँ है, और फिर उसे जोड़ के तैयार करना होता है। कुछ ऐसी खत्म बंद दिखती है। यहाँ के घरों के दरवाजों और खिड़कियों पर डिजाइनदार मेहराब बने होते हैं। ये बात मैं आपको बता चुका हूं अभी। मेहराब आपकी कैसी, जैसे खत्म बंद है वैसे ही मेहराब आपकी नक्काशी है। अगला बात करें मनाली। मनाली से आपके क्वेश्चन आते हैं। एक क्वेश्चन आपका हाउस से संबंधित आता है। यह एक पहाड़ी इलाका है, मनाली एक पहाड़ी इलाका और यहाँ बारिश भी बहुत होती है। लद्दाख के अंदर क्या था, बारिश नहीं होती थी, बहुत कम होती थी। मनाली के अंदर बारिश होती है और बर्फ, यहाँ दोनों काम होते हैं। यहाँ के मकान पत्थर और लकड़ी के बनाए जाते हैं। अब मैं आपको उस कंफ्यूजन की तरफ ले जा रहा हूँ। यहाँ पर दोस्तों पत्थर और लकड़ी के मकान तो लद्दाख के अंदर भी बनाए जाते हैं, लेकिन फर्क बस इतना है, कंफ्यूजन को दूर करिए, फर्क बस इतना है कि यहाँ छतें ढालू होती हैं और वहाँ छतें समतल होती हैं। अक्सर स्टेटमेंट के अंदर दे देगा, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इसे याद रखना है कि यहाँ मनाली के अंदर छतें ढालू होती हैं और पत्थर लकड़ी की बनाई जाती हैं। यहाँ अगर बात करें तो गद्दी जनजाति जो होती है वो आपकी पाई जाती है। अगला है राजस्थान। राजस्थान के बारे में देखेंगे कौन कौन से पॉइंट आपके इंपॉर्टेंट है। राजस्थान में बारिश बहुत कम होती है और खूब गर्मी पड़ती है। यहाँ के लोग मिट्टी के घरों में रहते हैं और इन घरों की दीवारें बहुत मोटी होती हैं तथा इन दीवारों को मिट्टी से लीप पोत कर सुंदर बनाया जाता है। यहाँ की जो छतें होती हैं वो कटीली झाड़ियों की बनी होती हैं, क्योंकि यहाँ पानी की कमी है, इसलिए पत्तियां जो है पानी को संरक्षित करने के लिए कटीली हो जाती हैं। तो यहाँ की जो आपकी छतें होती हैं वो कटीली झाड़ियों की होती हैं। आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि मरुस्थल में यानी रेगिस्तान में उगने वाले जो पादप पौधे होते हैं उनको क्या बोला जाता है।
अगला क्या है, यहाँ के खेजड़ली गांव में खेजड़ी के पेड़ पाए जाते हैं और ये आपका पेड़ जो है मुख्यतः रेगिस्तानी इलाकों में पाए जाते हैं। तो अगर खेजड़ी की दोस्तों बात करें तो खेजड़ी आपका ऐसा पेड़ होता है जिसकी लकड़ी को कीड़ा नहीं लगता है और इसकी फलियों की लोग सब्जी भी खाते हैं, ये भी पॉइंट याद रखना है। अगला स्टेट है आपका असम। देखेंगे असम से कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट है। असम में बारिश बहुत होती है, इसलिए यहाँ जो घर बनते हैं वो 10 से 12 फीट ऊंचे बांस के खंभों पर बनाए जाते हैं। ऐसे आपके खंभे होते हैं बांस के जिनकी ऊंचाई 10 से 12 फीट होती है। यहाँ लकड़ी के घर बनाए जाते हैं। इन घरों को मजबूत बांस के खंभों पर बनाया जाता है। ये घर अंदर से भी लकड़ी के ही बने होते हैं। अगला पॉइंट जो CTET के अंदर आपका असम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट है वो क्या है, बोरा जो एक आपकी चावल की प्रजाति है, चावल की किस्म है, ये आपके असम में खाई जाती है। और ये चावल की विशेषता यह है कि पकने, पकने के बाद ये स्टिकी हो जाते हैं, चिपचिपे हो जाते हैं। असम में बांस तथा रस्सी के पुल भी बनाए जाते हैं। ये भी आपका पॉइंट CTET के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला स्टेट अगर बात करें तेलंगाना से क्या पूछा जाता है, मुक्तापुर गांव जो है तेलंगाना राज्य के पोचमपल्ली कस्बे के पास है। यहाँ के अधिकतर परिवार जो हैं वो बुनकर हैं, वीवर हैं, इसलिए इस बुनाई को भी पोचमपल्ली के नाम से जाना जाता है। यह कला अपनी चमकदार पोचमपल्ली साड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। बहुत आपसे बहुत बार CTET के अंदर पूछा गया कि पोचमपल्ली साड़ियों के लिए कौन सा राज्य प्रसिद्ध है, तो तेलंगाना हो जाएगा। अगला बढ़ेंगे, अगला केरल से संबंधित देखेंगे क्या फैक्ट पूछे जाते हैं। केरल में टैपियोका एक प्रसिद्ध फल है जिसे लोग अपने आंगन में उगाते हैं और इसे उबालकर नारियल डली करी के साथ खाते हैं। यानी ऐसी करी जिसमें नारियल पड़ा हो उसमें टैपियोका डालकर खाते हैं और टैपियोका को लोग अपने आंगन में उगा लेते हैं। तो अगला आपका पॉइंट जो केरल से मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है केरल में एक नाव का भी प्रयोग किया जाता है, इसे वल्लम बोलते हैं। इस नाव को, ये एक प्रकार की नाव होती है। केरल में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए फेरी नाव का भी प्रयोग किया जाता है। केरल को मसाले का बगीचा भी कहा जाता है, ये बात आप सब जानते हैं। यहाँ के लोग केले के फूल की सब्जी खा, खाना पसंद करते हैं। अब अगर बात करें कचनार के फूलों की सब्जी उत्तर प्रदेश और सहजन के फूलों की सब्जी महाराष्ट्र के अंदर खाई जाती है और केले के फूल की सब्जी केरल के लोग खाते हैं। केरल में मलयालम भाषा बोली जाती है और मलयालम के अंदर जो कहते हैं माँ की बड़ी बहन को वो वलियम्मा कहते हैं, यानी मासी को वलियम्मा और माँ की माँ यानी नानी को अमुमा बोलते हैं। ये आपको याद रखना है। अगला स्टेट है मिजोरम। मिजोरम से इंपॉर्टेंट आपके जो फैक्ट पूछे जा सकते हैं, मिजोरम में मिजो भाषा बोली जाती है और यहाँ के तीन चौथाई लोग जंगलों में रहते हैं। यहाँ ही आपकी झूम खेती की जाती है जिसे हम कर्तन और धान खेती भी बोलते हैं, शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी बोलते हैं।
यहाँ खेती की लॉटरी निकाली जाती है। यहाँ पर देखिए, खेती की लॉटरी निकाली जाती है और जमीन को साझा मानकर सभी लोगों को बारी-बारी से उस जमीन पर खेती करने का अवसर मिलता है। मिजोरम में बांस के बर्तन बनाए जाते हैं और झूम खेती का संबंध भी आपके मिजोरम राज्य से हो जाएगा। आप जब झूम खेती करते हैं, फसल पकती है, तो यहाँ फसल पकने पर लोग विशेष प्रकार का एक डांस करते हैं, नृत्य करते हैं, जिसे चेराओ नृत्य कहते हैं। और चेराओ आपके सीटेट का सबसे प्रिय क्वेश्चन है कि चेराओ डांस कहाँ के से संबंधित है या कहाँ के लोग करते हैं। अगला यूपी से रिलेटेड, यूपी आपका इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश में कचनार के फूलों की सब्जी खाई जाती है। और यहाँ से जो आपका फैक्ट इंपॉर्टेंट है, उत्तर प्रदेश का जो कन्नौज डिस्ट-, आपका डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर इत्र के लिए मशहूर है। यहाँ के फूलों से इत्र, गुलाब जल, केवड़ा आदि तैयार किया जाता है। कथक उत्तर प्रदेश का नृत्य है और चौक पूर्णा कला जो होती है, ये एक प्रकार की ऐसी कला है जिसमें रंगोली टाइप से बनाई जाती है। ये आटे से बनाई जाती है और मुख्यतः दीवार पर और जमीन पर बनाई जाती हैं, इसे भी याद रखिएगा। अगला आपका महाराष्ट्र स्टेट है और महाराष्ट्र से आपका क्या है, महाराष्ट्र में सहजन के फूलों की सब्जी या पकौड़े बनाए जाते हैं। वर्ली चित्रकारी भी महाराष्ट्र से संबंधित है। ये आपका सीटेट में बहुत बार पूछा गया है कि वर्ली चित्रकारी का संबंध कहाँ से है, तो महाराष्ट्र से हो जाएगा। यहाँ चित्रकाठी भी है एक आपकी कला, तो वो भी चित्रकाठी का संबंध भी महाराष्ट्र से है, इसे याद रखिएगा। इस चित्रकला में मुख्यतः मुख्य रूप से सफेद, लाल, पीला, हरा जैसे रंगों का इस्तेमाल भी होता है। तो आज के इस वीडियो में लगभग टेन स्टेट मैंने आपको करवा दिए हैं। अब आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जैसे बिहार है और कुछ स्टेट बच गए हैं, मेघालय वगैरह, उनको सेकंड पार्ट में मैं आपको क्लियर करवा दूंगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट दे दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बेस्ट आपके टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।